नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का अपना चैनल आई एंटी हिंदी टेक में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे योनो SBI एपलिकेशन के मदद से आप अपने SBI एकाउंट का रजिस्टर्ड मुफाल नमबर सिर्फ दो मिनट में कैसे चेंज कर सक तो वीडियो आप लोगों ने देखी लिया होगा कि कितने मिनट का वीडियो है तो दो मिनट के अंदर आप लोग बहुत ही आसानी से योनो SBI एपलिकेशन के मदद से रजिस्टर् मुफाल नमबर एकाउंट का चेंज कर सकते हैं तो सबसे पहले योनो SBI एपलिकेशन को ख करने के बाद यहां पर आपका पहले वाला मुवाइल नमबर नजर आएगा उसके बगल में इडिट वाले आपसंस आपको नजर आएंगे इस इडिट वाले आपसंस पर आपको क्लिक करना है उसके बाद आपको इंटरनेट बैंकिंग का प्रोफाइल पासवर्ड एंटर कर के okay करना है उसके बाद आपको options मिलेगा नया mobile number enter करने की तो आपको नया mobile number यहां पर enter करना है और नीचे में OTP on both old and new mobile पर आपको take out रहने देना है और update पर click करना है इससे क्या होगा कि आपके दूनों mobile number पर OTP आएगा जिसमें सबसे पहले old mobile number पर OTP आएगा तो आपको यहां पर OTP एंटर कर देना है चलिए यहां पर हम OTP एंटर कर देती है जैसे ही आप old mobile पर आये हुए OTP को और करके यहां पर submit करोगे उसके बाद नया mobile number पर जो OTP आया होगा उसको यहां पर enter करके आपको सब्मिट करना पड़ेगा तो चलिए यहां पर हम OTP एंटर कर देती हैं जो नया वाला नंबर पर हमें OTP रिसीब हुआ है उसे हम यहां पर एंटर कर देती हैं आप दोस्तों इसके आगे आपको कोई भी परकिरिया या प्रोसेस नहीं करना पड़ेगा जैसे ही आप OTP यहां पर एंटर करके सब्मिट करोगी आपका जो रिजिस्टर्ड मॉवाइल नंबर रहेगा वो बदल दिया जाएगा इंस्टेंट में और तुरंत में ही आप जो नया वाला मॉवाइल नंबर यहां पर अपडेट करते हैं एंटर करते हैं उससे आप किसी भी का रिजिस्टर्ड मॉवाइल नंबर चेंज कर सकती हैं तो आई होप कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और बीना समय गवाए अगर आपको इसी परकार के वीडियो देखना है तो वीडियो को लाइक कर चैनल को जर जरूर से जरूर सबस्क्राइब करें और इस वीडियो से जुरी कोई भी सवाल हो आपके दिल में तो भी ही जग कमेंट करें मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में हमें दीजी इजाज़त तब तक के लिए गुडबाई